एक बार गुजरात से घोडों का वेपारी महाराना परताप के पास तीन घोडे लेकर के आया और उन्हें खरीदने के लिए कहा तब महाराना परताप ने कहा कि पहले घोडों का प्रिक्षन दो उसी समय वेपारी ने अपने एक घोडे के चारों पैर मौम से जकड कर बांद द और स्वैम दूर जाकर के एक ऐसी आवाज निकालता है जिसे घोडे को लगा मेरा मालिक किसी घने संकट में है उसने जैसे ही अपनी पूरी शक्ति से छलांग गाई तो धड़ पैरों के फसे होने के कारण अलग होकर दूर जाकर के गिरी ये सब देक महारा परताप हैरान र प्रक्षा की थी जब तक साथ रहा महाराना को एक ख्रॉंच तक नहीं आने दी स्वामी भक्त घोडे चेत्राइब